Namaskar dosto, तो स्वागत है आपका फिर से मेरी एक नई वीडियो में। तो गाइस आज की ये वीडियो भी Pan Card से रिलेटेड ही होने वाली है। तो गाइस पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप किस तरह से अपने Pan Card के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस वहाँ पे हमने ऑनलाइन अप्लाई किया था और Pan Card को भी डाउनलोड कर लिया था। तो गाइस यहाँ पे मैं आपको बताऊँगा कि आप किस तरह से अपने Pan Card को वेरीफाई कर सकते हैं। जैसे ही आप अपने Pan Card को वेरीफाई करेंगे तो वहाँ पर जो भी डिटेल होगी वो आपके आधार कार्ड से मैच हो जाएगी। तो वहाँ पर आपका Pan Card वहाँ पे एक्टिव हो जाएगा और आप उसके बाद Pan Card की डिजिटल कॉपी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइज़ आप अपने Pan Card को वेरीफाई करने के लिए आप सीधे सीधे ऑल इंडिया इनकम टैक्स की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जा सकते हैं, या तो मैं इसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से सीधे सीधे उस पर क्लिक करके सीधे सीधे वेरीफाई के ऑप्शन पर जा सकते हैं। तो गाइज़ वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो गाइज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बगल में बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें। तो गाइज अब आपने क्या कर लेना है, जो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा उस पर सीधे क्लिक कर लेना है। तो गाइज आप सीधे सीधे इस वाली वेबसाइट पे आ जाएंगे। तो गाइज यहाँ पे आपने जो आपका Pan Card डाउनलोड किया था उसका Pan Card नंबर यहाँ पे डाल लेना है। उसके बाद आपने यहाँ पे अपना जो आधार कार्ड में नेम है वो यहाँ पे फिल कर लेना है। उसके बाद नीचे वाले ऑप्शन पे यहाँ पे आप अपना डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे। तो गाइस यहाँ पे डेट, मंथ और उसके बाद ईयर करके यहाँ पे आप अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे फिल कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो इंडिविजुअल का ऑप्शन है आपका यहाँ पे, उसको आप इंडिविजुअली रहने देंगे, आप चेक भी कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे हम इंडिविजुअल पे ही क्लिक करेंगे। उसके बाद आपने सीधे सीधे ये कैप्चा कोड भी यहाँ पे फिल कर लेना है। तो गाइस जैसे ही आप ये कैप्चा कोड भरेंगे, यहाँ पे कैप्चा कोड फिल करेंगे, उसके बाद आपने यहाँ पे सीधे सीधे इसको पूरी डिटेल को यहाँ पर पहले चेक कर लेना है कि आपने सही से जो आधार कार्ड में नेम है वो फिल कर लिया है, जो Pan Card नंबर है यहाँ पे वो सीधे सीधे फिल कर रखा है या नहीं कर रखा है। उसके बाद आपने इसको सबमिट कर लेना है। सबमिट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे ऊपर सामने आ जाएगा कि पैन इज एक्टिव करके यहाँ पे आ जाएगा, आपका Pan Card यहाँ पे एक्टिव हो चुका है। तो गाइस इस तरह से आप अपने Pan Card को वेरीफाई कर सकते हैं। तो गाइस अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो गाइस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, और गाइस चैनल पर नए आए हो तो गाइस चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। गाइस यहाँ पे आपने अपने Pan Card को वेरीफाई कर लेना है। तो गाइस वेरीफाई करने के बाद आप अपने Pan Card की डिजिटल कॉपी के लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं और उसमें चार्ज कितना पड़ेगा, इसके लिए मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।